दोस्तो आज की वीडियो में हम ओमास का कंपेरिजन सांगा से करने वाले हैं कि इन दोनों में से रियल में कौन तगड़ा है तो दोस्तो आज की वीडियो काफी तगड़ी होने वाली है तो प्लीज वीडियो को एंड तक जरूर देखना चला भए देख अपने क्या करता दोस्तो ओमास का रियल नेम जोर्डन अमोंग बेहिन है तो सांगा का रियल नेम सोरफ गुजर है दोस्तो ओमास की हाइट 7.3 इंच और वेड 405 पाउंड है तो सांगा की हाइट 6.8 इंच और वेड 326 पाउंड है दोस्तो करम बात करें Omas की तो Omas एक professional wrestler होने के साथ साथ former college basketball player भी है इसके अलावा Omas ने WWE में AJ style के tag team partner के रूप में WWE road tag team championship भी जीती है और Omas 2021 के battle royal winner भी है दोस्तो करम बात करें Sanga की तो Sanga एक professional wrestler होने के साथ साथ actor और former national kick boxing में gold medalist भी है इसके अलावा Sanga ने WWE में आने से पहले महा भारत में भीम और संकट मोचन महा बली हनुमान में रावन का role play किया है इसके अलावा दोस्तो Sanga ने बरमास्तर मूवी में भी काम किया है दोस्तो करम बात करें इन दोनों में से real में कौन तगड़ा है तो दोस्तो करम बात करें Omas की तो आज के टाइम में WWE में Omas काफी खतरनाग giant monster है जिसने WWE के main roster में काफी तहलका मचा रखा है कमांडर अजीज जैसे giant superstar को Omas ने single single match में भी हराया है और handicap match में भी हराया है सेंकी सिंग जैसे giant superstar को भी Omas ने battle royal में eliminate किया है यही नहीं दोस्तो आज के टाइम में WWE Omas को main roster में काफी तगड़े giant superstar के रूप में दिखा रही है लेकिन दोस्तो जहां बात आती है सांगा की तो सांगा NXT 2.0 के अंदर तो काफी तहल का मचा रहे है लेकिन अभी main roster में सांगा ने अपना debut नहीं किया है अगर आने वाले टाइम में WWE सांगा को main roster में debut करवा कर एक तगड़ा पूझ देती है तो सांगा भी Omas की तरे काफी तहल का मचा सकते है लेकिन दोस्तों अभी के टाइम में WWE के हिसाब से देखा जाए तो WWE Omas को सांगा के मुकाबले काफी तकड़ा सुपरस्टार दिखा रही है आने वाले टाइम में हम कुछ कहें नहीं सकते लेकिन जहां बात आती है real fight की तो real fight में सांगा Omas को हरा सकते है क्योंकि सांगा National Kick Boxing में Gold Medal है मतलब सांगा ने National Level पर Kick Boxing में Gold Medal जीता है जो की बहुत बड़ी बात है आई ब्रो तो दोस्तो WWE के हिसाब से देखा जाए तो हो सकता है WWE Omas को सांगा से जितुआ दे लेकिन real fight में सांगा Omas को हरा सकते है क्योंकि सांगा ने किक बॉक्सिंग में काफी तगडी ट्रेनिंग ले रखी है और सांगा नेशनल लेवल पर किक बॉक्सिंग में गोल्ड मेडलिस्ट है तो दोस्तो रियल फाइट में सांगा ओमास को हरा सकते हैं लेकिन दोस्तो ये सिर्फ मेरा ओपीनिन है आपको क्या लगता है वो आप मुझे कमेंड के थूर बता सकते हैं